हेलो एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Gulab Jamun और kalajaam बनाने की रेसिपी। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम soft khoya। ये खोया स्पेशली Gulab Jamun के लिए आता है और 100 ग्राम paneer। अब paneer को और खोए को हम दोनों को ग्रेट कर लेंगे और हमें इसका एक अच्छा सा डो बनाना है। ½cup maida, 1/4 टीस्पून इलायची पाउडर। अब इसे हथेली की हेल्प से हमें मैश करना है और इसमें डालेंगे चुटकी भर baking powder. डो अगर थोड़ा सा ड्राई हो रहा हो तो इसमें 1-2 चम्मच पानी या फिर दूध भी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से इसे मैश करेंगे और एकदम से स्मूथ कर लेंगे, इसमें एक भी दाना ना रहे। और अब एक यहाँ पर मैं छोटी सी बॉल भी बनाकर देख लेती हूँ कि डो हमारा अच्छा से बनके तैयार हुआ है या नहीं। तो अगर इस तरीके से बॉल में एक भी क्रैक नहीं आ रहा है तो उसका मतलब डो हमारा परफेक्ट बना है। इसे हम रख देते हैं अब साइड में और बनाते हैं sugar syrup. तो यहाँ मैंने 3 मेजरिंग कप शुगर ली है। अगर वेट में लें तो ये लगभग 600 ग्राम शुगर है और इसमें इतना ही हम पानी डालेंगे। बिल्कुल चीनी और पानी एकदम बराबर होना चाहिए। और यहाँ पर हमें लो फ्लेम पर sugar syrup बनाना है, एकदम ऐसे ही पतला बनाना है हमें। अगर हमारी जो चाशनी है पतली होगी तो वो रसगुल्लों में अंदर तक अच्छे से भर जाएगी। और इसमें से मैं थोड़ा सा निकाल लेती हूँ फिलिंग के लिए। इसमें डालेंगे हम 1 टेबल स्पून बादाम। बादाम को मैंने पतला सा काट लिया है। और 1 टेबल स्पून काजू, 1/4 टीस्पून इलायची पाउडर, 1 टीस्पून गुलाब जल। और यहाँ पे मैंने 2 ड्रॉप लिए हैं जो लिक्विड हल्दी आती है उसकी। इससे अच्छा कलर आता है और थोड़ा सा हेल्दी भी रहता है और चाहे तो उसमें फूड कलर भी डाल सकते हैं। और इसमें हल्दी का फ्लेवर बिल्कुल नहीं आएगा क्योंकि रसगुल्ले deep frying होंगे, उसके बाद फिर गर्म चाशनी भी, भी, भी जाएँगे। और हमने फ्लेवर के लिए इसमें इलायची पाउडर और गुलाब जल तो डाला ही है। और अब जो हमारा ये वाइट वाला डो है इसे हम डिवाइड कर लेंगे छोटे-छोटे बॉल्स में। जितने बड़े हमें Gulab Jamun बनाने हैं उतने बड़े। और इसकी फिलिंग को भी जितने हमने ये Gulab Jamun बनाए हैं उतने ही हमें ये फिलिंग में छोटे-छोटे बॉल हम डिवाइड कर लेंगे। तो बस एक हमें वाइट बॉल लेना है, इसमें हम डालेंगे इसकी फिलिंग और इसे अच्छे से हमें रोल करना है, इसमें एक भी क्रैक नहीं होना चाहिए। बस इसी तरीके से हमें सारे बॉल्स बना के तैयार कर लेने हैं। और जब तक मैं ये बना रही हूँ दूसरी साइड मैंने ऑयल भी गर्म होने रख दिया है।
और ऑयल को भी हमें बिल्कुल लो फ्लेम पर ही गर्म करना है। सारे बॉल्स तैयार हो गए हैं, अब इसे हम deep frying करेंगे। तो यहाँ पर फ्लेम हमें एकदम लो रखनी है ताकि अंदर तक अच्छे से हमारे जो Gulab Jamun हैं वो सिक जाएं। और जब Gulab Jamun हम डाल रहे हैं तो थोड़ा सा कढ़ाई को हिला देंगे, तो इससे जो हमारे Gulab Jamun हैं नीचे चिपकेंगे नहीं और चारों तरफ से अच्छे से सिक्के तैयार होंगे। यहाँ पर कलर भी अच्छा है इनका, पर पहले मैं बना रही हूँ Kala Jamun, तो थोड़ा सा मैं डार्क कलर रखूँगी इसका। अब ये तैयार हो गए, इसे हम डालेंगे गरम-गरम चाशनी में। बिल्कुल आहिस्ता से डालने हैं हमें। और अब दूसरा बैच भी हम तैयार कर लेते हैं। अब हम बनाएंगे Gulab Jamun. तो बस Kala Jamun और Gulab Jamun में यही डिफरेंस है मेन कलर का। अगर हम Kala Jamun बनाने, बनाते हैं तो उसका जो ऊपर की लेयर है थोड़ी सी हार्ड हो जाती है, तो वो Kala Jamun बन जाता है, और Gulab Jamun थोड़ा सा सॉफ्ट रहता है क्योंकि हम इसे लाइट ब्राउन ही रखते हैं। तो उसे भी हमें लो फ्लेम पर ही deep frying करना है। ये भी तैयार हो गए, इसे भी मैं निकाल लेती हूँ और ये भी अब जाएंगे चाशनी में। तो रसगुल्लों को कम से कम दो घंटे के लिए हमें डिप करके रखना है, दो से तीन घंटे। तो ये देखिए बनके तैयार हो गए हैं, थोड़ा सा फूल भी गए हैं ये। और एक बार हम चेक कर लेते हैं कि ये कैसे बने हैं। इसमें अंदर तक चाशनी अच्छे से फिल हो गई है और बहुत टेस्टी रसगुल्ले बनके तैयार हुए हैं। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ में। Thank you everyone.